दोस्तों, facebook id kaise banaen? अगर आप भी अपने मोबाइल में फेसबुक पर अकाउंट बनाना चाहते हैं, नई facebook id बनाना चाहते हैं, तो आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे नया फेसबुक का अकाउंट, facebook ki id kaise banate hain। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, फेसबुक पर नई आईडी बनाने के लिए आपको प्ले स्टोर पर जाना है, यहां से फेसबुक ऐप डाउनलोड कर लेना है। ऐप इंस्टॉल हो जाने के बाद ऐप को ओपन करें। जब आप फेसबुक ऐप को ओपन करेंगे तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस दिखाई देगा। अगर आप इसकी लैंग्वेज बदलना चाहे तो इस पर क्लिक करें। आपको इसके अंदर बहुत सारी लैंग्वेज दिखाई देंगी। यहां पर आप अपने हिसाब से कोई सी भी एक लैंग्वेज सेलेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए हम यहां से इंग्लिश सेलेक्ट कर लेंगे। अब यहां नीचे की तरफ क्रिएट न्यू अकाउंट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो कुछ ऐसा इंटरफेस सामने आएगा। यहां पर लिखा है व्हाट योर नेम। अब यहां इस कॉलम में हम अपना फर्स्ट नाम डालेंगे और यहां लास्ट नेम डालेंगे। नाम डालने के बाद यहां नीचे नेक्स्ट वाले बटन पर क्लिक कर देंगे तो यहां ये इंटरफेस खुलकर आएगा। अब यहां लिखा हुआ है व्हाट्स योर बर्थडे। अब हमें यहां अपनी डेट ऑफ बर्थ डालनी है। डेट ऑफ बर्थ डालने के लिए इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करते ही आपके सामने डेट सेट करने का ऑप्शन आ जाएगा। यहां पर आप अपने हिसाब से अपनी डेट ऑफ बर्थ सेट कर लें, जिस तरह से हम कर रहे हैं। यहां पर पहले महीना सेलेक्ट कर लेंगे, फिर यहां पर तारीख सेलेक्ट कर लेंगे और अब यहां से सन सेलेक्ट कर लेते हैं। ये तीनों चीज सेट करने के बाद यहां नीचे सेट वाले बटन पर क्लिक कर देंगे। यहां आपकी डेट ऑफ बर्थ आ जाएगी। अब यहां नीचे नेक्स्ट वाले बटन पर क्लिक कर देंगे। इस पर क्लिक करते ही आपके सामने यह वाला पेज आएगा। यहां से आप अपना जेंडर सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप मेल है तो मेल सेलेक्ट करना है और फीमेल है तो फीमेल सेलेक्ट कर ले। हम यहां से मेल सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद यहां नीचे नेक्स्ट वाले बटन पर क्लिक कर देंगे। इस पर क्लिक करते ही आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। यहां पर ये अलाव के लिए बोले तो यहां अलाव कर देना है। अभी यहां पर इस कॉलम में हमें अपना मोबाइल नंबर डाल देना है। मोबाइल नंबर डालने के बाद यहां नेक्स्ट वाले बटन पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करते ही यह इंटरफेस आएगा। यहां पर लिखा है क्रिएट ए पासवर्ड, मतलब हमें यहां पर एक मजबूत सा अपना फेसबुक का छह अंकों का या आठ अंकों का एक पासवर्ड बना लेना है। पासवर्ड में हम यहां लेटर्स, नंबर्स, सिंबल भी यूज कर सकते हैं, जिससे हमारा पासवर्ड मजबूत बन जाए। तो चलिए हमने यहां एक पासवर्ड बना लिया है। अब यहां नीचे नेक्स्ट वाले बटन पर क्लिक कर देंगे। इस पर क्लिक करते ही आपके सामने ये इंटरफेस आएगा। यहां पर लिखा हुआ है सेव योर लॉगिन इंफॉर्मेशन, तो यहां हम सेव वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। सेव पर क्लिक करते ही आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। अब यहां पर लिखा है agree to Facebook's terms and policies, तो यहां हम एग्री वाले बटन पर क्लिक कर देंगे। एग्री पर क्लिक करते ही ये वाला इंटरफेस सामने आएगा।
यहाँ लिखा है एंटर द कॉन्फर्मेशन कोड। अब आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, वो ओटीपी आपको यहाँ पर डाल देना है। ओटीपी डालने के बाद यहाँ नीचे नेक्स्ट वाले बटन पर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पर क्लिक करते ही आपके सामने ये इंटरफेस आएगा। यहाँ नीचे टर्न ऑन वाले बटन पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करते ही आपके सामने ऐड योर फ्रेंड्स का पेज आएगा। यहाँ आपको नीचे स्किप वाले बटन पर क्लिक कर देना है। यहाँ से इसको फिर से स्किप कर देना है। इसको स्किप करते ही आपके सामने ये पेज आएगा, कंफर्म योर ईमेल एड्रेस। यहाँ से इसको भी स्किप कर देना है। अब यहाँ आप देख सकते हैं आपकी फेसबुक आईडी बनकर तैयार हो चुकी है। अब आप यहाँ अपनी प्रोफाइल देखने के लिए ये प्रोफाइल वाले आइकन पर क्लिक करें। यहाँ आपकी प्रोफाइल शो हो जाएगी। यहाँ से आप अपनी प्रोफाइल की जो भी सेटिंग करना चाहे कर सकते हैं। फेसबुक पर प्रोफाइल पिक्चर लगाने के लिए इस कैमरे वाले आइकन पर क्लिक करें या फिर यहाँ एडिट प्रोफाइल वाले ऑप्शन पर क्लिक करें। क्लिक करते ही आपके सामने ये इंटरफेस आएगा। अब यहाँ प्रोफाइल पिक्चर लिखा हुआ है, यहाँ ऐड वाले ऑप्शन पर क्लिक करें। क्लिक करते ही यहाँ पर अलाउ का ऑप्शन आएगा। यहाँ से इसको अलाउ कर देना है। अभी यहाँ फिर से अलाउ कर देना है, यहाँ फिर से अलाउ करते जाना है। आप यहाँ देख सकते हैं आपके फोन की गैलरी में जो भी पिक्चर हैं वह यहाँ शो होने लगेंगी। आप यहाँ से जो भी पिक्चर चाहे अपनी फेसबुक प्रोफाइल पर लगाने के लिए उसी पर क्लिक करें। तो चलिए हम यहाँ पर यह पिक्चर सिलेक्ट कर लेते हैं। अब इसको इस तरह से सेट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ डन पर क्लिक करेंगे, फिर यहाँ सेव पर क्लिक करेंगे। अब बस यहाँ से बैक आ जाएंगे। अब आपकी फेसबुक आईडी पूरी तरह से बनकर तैयार हो चुकी है। तो दोस्तों, यह था आज का फेसबुक आईडी बनाने का पूरा प्रोसेस। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद।